आज हम देखेंगे त्रिभुजों की सर्वांगसमता के SAS प्रतिबंध से संबंधित कुछ मजेदार उदाहरण। त्रिभुज ABC में रेखाखंड AO रेखाखंड BC पर लंब समद्विभाजक यानी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, तो क्या भुजा AB भुजा AC के बराबर है? ऐसे सवालों को हल करने के लिए एक रफ आकृति बनाना हमेशा सहायक सिद्ध होता है। यहाँ हमें दिया गया है कि रेखाखंड AO रेखाखंड BC पर लंब समद्विभाजक है। क्या आप बता सकते हैं इसका क्या अर्थ है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। इसका अर्थ है रेखाखंड AO रेखाखंड BC के साथ समकोण बनाता है तथा यह BC को दो बराबर भागों में बांटता है। इस तरह से यहाँ O BC का मध्य बिंदु है। इस जानकारी के आधार पर हम त्रिभुज ABC की रफ आकृति इस प्रकार बना सकते हैं। त्रिभुज ABO और त्रिभुज ACO में हम देखते हैं कि OB बराबर OC है क्योंकि O भुजा BC का मध्य बिंदु है। AO बराबर AO है क्योंकि यह दोनों त्रिभुजों की उभयनिष्ठ यानी कॉमन भुजा है और कोण AOB बराबर कोण AOC बराबर 90 डिग्री है क्योंकि रेखाखंड OA भुजा BC पर लंब है। इसलिए यहाँ हम सुमेलन लिख सकते हैं। इसलिए सर्वांगसमता के SAS प्रतिबंध के अंतर्गत हम कह सकते हैं कि त्रिभुज ABO त्रिभुज ACO से सर्वांगसम है। चूंकि सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग भी सर्वांगसम होते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ AB बराबर AC है। क्या आप सभी संगत भुजाएं एवं कोण लिख पाएंगे? स्वयं प्रयास कीजिए। अगला उदाहरण, नीचे दी हुई आकृति को देखकर ज्ञात कीजिए कि त्रिभुज ADC त्रिभुज CBA से सर्वांगसम है या नहीं। यहाँ हम देखते हैं कि त्रिभुज ADC और त्रिभुज CBA में CD बराबर AB है, AC बराबर AC है क्योंकि AC उभयनिष्ठ भुजा है और कोण ACD बराबर कोण CAB है। आप देख सकते हैं कि यहाँ त्रिभुज ADC की दो भुजाएं और उनके बीच का कोण त्रिभुज CBA की संगत दो भुजाओं और उनके बीच के कोण के बराबर है। इसलिए SAS सर्वांगसमता के अंतर्गत हम कह सकते हैं कि दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हैं। यहाँ सुमेलन इस प्रकार है। इसलिए यहाँ त्रिभुज ADC त्रिभुज CBA से सर्वांगसम है।
तो आज हमने देखे त्रिभुजों की सर्वांगसमता के SAS प्रतिबंध से संबंधित कुछ मजेदार उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे।